जिन्दगे के इस्तपन को सहन कीजिए जनाब ले अक्सर वो पौधे मुर्जा जाते हैं जिनकी परवरी से छाय में होती है कुछ जोटे लोगों का ये परजे असली है चेर तो नकली है पर अभिनो असली है कपडों की मैंचिंग बिठाने से सिर्प सरीर सुनदर दिखेगा रिश्ते वा हालातों से मैंचिंग बिठा लेजिए ग्यार जीवन सुनदर हो जाएग़ा अहंकार और संसकार में फर्क है आंकार दूसरे को जुका कर खूश होता है संसकार स्वयम जूख कर खुश होता है हम दुनिया को चाका स्वान में खोए हुए है और वक्त चुप चाप हमारी कब्र खोद रहा है कमजोर बेक्ते से दुश्मनी सबसे जादा खतरनाक होती है क्योंकि वो उस समय वार करता है जब हम कलपना भी नहीं कर सकते खुशी से संतुष्टी मिलती है मानता हूँ खुशी से संतुष्टी मिलती है और संतुष्टी से खुशी मिलती है प्रंतु फर्क बहुत बाया है खुशी थोड़े समय के लिए संतुष्टी देती है और संतुष्टी हमेशा के लिए खुशी देती है सब्द ही जीवन को अर्थ दे जाते हैं और सब्द ही जीवन में अनर्थ कर जाते हैं आज इनसान उमीदों से बन्धा एक जिद्धी परिंदा है जो घायल भी उमीदों से होता है और जिन्दगी भी उमीदों पार है दोस्तों, लाइफ में किसी चीज को इंकार मत करो क्योंकि जितना तुम सोचते हो जिन्दगी उससे कहीं ज़्यादा तेज निकल रही है हमें किसी भी खास समय के लिए इंतिजार नहीं करना चाहिए बलकि अपने हर समय को खास बनाने की पूरी से पूरी कोसिस करने चाहिए कुछ उल्जनों के हल वक्त पे छोड़ देने चाहिए बेसक जवाब देड़ से मिलेगा लेकिन बहतरी मिलेगा ये किरदार मेरा ही है हर चाहत मैं पाना सका मांगे से भी ना मिले तो रब बदले नहीं जाते है जिन दिन हम याज समच जाएंगे कि हमारे सामने वाला गलत नहीं है सिर्फ और कि सोच हम से अलग है उस दिन जीवन में दुख समाप्त हो जाएगी बड़पन का वगुड है जो पद से नहीं सल्सकारों से प्राप्त होता है जिन्दगी के मुश्किलों को अपनों के बीचे रख दो तो या अपने रहेंगे या फिर मुश्किली रहेंगे अपनों के लिए चिंता हिर्दे में होती है सब्दों में नहीं और अपनों के लिए गुर्षा सब्दों में होता है, हिर्दे में नहीं खुद को भी कभी महसूस कर लिया करें कुछ राउन के खुद से भी होती है इंसान की प्रसानी की सिर्फ दो ही वज़ा है वह तकदीर से ज़्यादा चाता है और वक्त से पहले चाता है पहल को लगने वाली चोट समभल कर चलना सिखाती है और मन को लगने वाली चोट समझधाली से जीना सिखाती है अज तुम पर हस रहे हैं जो वही लोग कल तेरा गुर्गान करेंगे करके दिखा दे वो कमाल जो तुम पर सब अभिमान करेंगे तेरे खिलाब क्या तूफान, क्या आंधी, क्या सुनामी करेंगे आज बाधा बनके जो खड़े हैं कल तुझे ये सालामी करेगए भाग के दर्वाजे पर सर पिटाने से बहता रहे करमूं का तूफान बाधा करेंगे दर्वाजे अपने आप खुल जाएगे यू तो कोई शबूत नहीं है कि तुम मेरे हो, ये दिल का रिष्टा है, शिर्फ यकीन से चलता है, सक्त हाथों से भी हिसल जाती है कभी नाजु को भी रिष्टे जोड से नहीं, प्यार महुबर से पकड़े जाते हैं, पानी में गिरने से किसी की मृत्तु नहीं होती, मृत् परिष्टिकियां कभी समस्त्या नहीं बन दी, समस्त्या तभी बनती हैं, जब उस्ते नुपत्न हमें नहीं हो, उन पर ध्यान मत कीजिए जो आपको पीट पीछे बाते करते हैं, इसका सिधा आर्फ है कि आप उनसे दो कदम आगे हो, सफल होने पर और आशफल होने पर डो तुम्हारे साथ हैं, यदि यह सच में साथ होतें, तो संगर्श की जरूरत ही न पड़ते, किसी ने बहुत अच्छी बात कही है, मैं तुम्हें इसलिए सला नहीं दे रहा कि मैं ज़्यादा समस्तार, बिलकि इसलिए दे रहा कि मैंने जिन्दगी में गल्तियां तुम से ज कल किसने देखा है, तो आज भी खोई क्यों, जिन घड़ियों पर हस सकते हैं, उन घड़ियों पर होई क्यों, सारे दुनिया कहती है हार माल लो, लेकिन दिल धीरे से कहता है, एक बार, और कोशिश कर, तु जरूर कर सकता है, नहीं मांगता ये खुदा के जिन्दगी सो साल की दे, दे भले चंद लम्हों की, लेकिन कमाल की दे, मनुस कितना भी गोरा क्यों ना हो, मनुस कितना भी गोरा क्यों ना हो, परंत उसकी बर्चान सदे उकाली होती है, मैं स्रेष्ट हूं, ये आत्मी विश्वास है, लेकिन मैं ही स्रेष्ट हूं, ये हमारा आहंकाल है, सा अभिमान की ताकत फरिस्ते को भी सैतान बना देती है लेकिन नम्रता कम शक्तिसाली नहीं है कि या साधार इंसान को फरिस्ता बना देती है